लेकिन इनके आरों पर भारतिय जन्ता पार्टी के नेता भी लगातार पलटवार कर रहे हैं। भारतिय जन्ता पार्टी के नेता कैसे ही इनकी सियासत पर जवाब दे रहे हैं या अपनी सियासत चमका रहे हैं। वो सुन लीजिये ज़रा। हमें उमीद थी कि हमें इस मुश्किल के वक्त में पड़ोसी राजों का और सहरा मिलेगा लेकिन हर्याना सरकार को कोई फरक नहीं पड़ता हर्याना सरकार को पूरी विनर्मता के साथ अपील करने के लिए हमारी कैबिनेट की साथ ही आतिशी जी सत्य ग्रह कर रही है तो दिल्ली के लोगों का जो पानी है वो हर्याना सरकार के माध्यम से उनकी नदियों से आता है जो पानी निर्धारित है पिछले कई महीनों से या आप कह लीजिए जब से गर्मी की शुरुवात हुई है हर दिन आतिशी को सरकार से लड़ना पड़ता है LG से लड़ना पड़ता है BJP वालों से लड़ना पड़ता है हर्याना की सरकार से बार बार अनुरोध करना पड़ता है हमारी मंतरी हमारी सरकार ने जो कुछ करना था वो सारी चीजे कर ली और अंत में हमारे पास यह की रास्ता बचा कि अंचन पे बैठे आज दूसरा दिन है और आप देख रहे होंगे कि उनकी चलने फिरने से लग रहा है कि अब वो काफी जादा वीकने सारी है तो मैं तो बस हरियाना सरकार से प्रधान मंतरी मोधी जी से यही गुजारिश करूँगा कि पानी पे राजनीती मत करें लोगों हमारी मंतरी प्रधर्शन कर रही है दिल्ली के लोगों के लिए प्रधर्शन कर रही है लेकिन इस बीच भरतिर जनता पाटी के नेता कैसे इस पर सियासत कर रहे हैं कैसे वो आरोप लगा रहे हैं दिल्ली की सरकार पर यह आपको बता देते हैं भरतिर जनता पाटी के नेता पहुच रही है लेकिन लोगों को पानी फिर भी नहीं मिल रहा है टैंकर के उपर चड़ रहा है मारा मारी हो रही है पानी के लिए प्रदर्शन गारियों पर वाटर कैनन का इस्तेमाल भी किया गया है किसी तरह के से लोगों को रोका दा सके प्रदर्शन करते हुए समझे हक की मांग कर रहे हैं उनका कहना है हम उसके बाद भी हम पर वाटर कैनन का इस्तेमाल किया जा रहा है बीजेपी ने अंशन को सियासी ड्रामा बताया है, वो ये कह रहे हैं कि दिल्ली की जलमंत्री जो अंशन पर बैठी हुई है, वो सियासी ड्रामा कर रहे हैं, वो सिंपथी लेना चाहती है, वो ये चाहती है कि दिल्ली के लोगों को बहला फुसला सके, किस तरह के से वो सरकार परोटर कानन का इसमाल किया जा रहा है ये तस्कूर देखिये जहां तक आपती नजर जा रहे है लोगों पर Water Canyon का इस्तमाल किया ज़रा एक तरफ दिल्ली में पानी नहीं है पानी के लिए मारा मारी हो रही है वहीं लोग जब पानी के लिए प्रदर्शन कर रहे हैं तो उन पर पानी की ही बौच्छार की जा रही है यानि पानी की वेस्टिस की जा रही है लेकिन लोगों को पानी नहीं मिल रहा है और ऐसे ही प्रदर्शन दिल्ली में भारते जन्ता पार्टी की नेताओं का कहना है कि हमारा जारी रहेगा क्योंकि हम दिल्ली के लोगों की हग की बात कह रहे हैं कैसे सियासत और हो रही है इस मामले पर जरा सुनिए गाई हर गली में हर महले में पानी नहीं पहुच रहा है और जो चलमंत्री है वो नोटंग की कर रही है धरने पर बैठ गई है उनसे मैं पूछना चाहता हूँ आप सरकार चलाने के लिए हैं धरने पर बैठने के लिए हैं आपने वैज्यानिक ज्यान बाटते थे केजरिवाल वैज्यानिक भी सरमा जाते थे कि शीला दिशित भर्ष्ट है टेंकरों में भर्ष्टा चार इसको जेल भेजूँगा अब आप भली कहते रहो लेकिन आपका जो काम है वो तो करनी रहा और एर कंडिशन कूलर लगा कर एसी वाला ठंडा और वहां पर सत्यागरे के नाम से बैट के जब उनका फर्ज बनता था कि वो फिल्ड में जाकर मॉनिट्रिंग करें एक वार सेंटर का रूम बनाएं और टेंकरों के भर्ष्टाचार को रोके यलाके में जाके देखें पानी की त्रही ताहर होई पांच लाक लोग प्रतिवर्स दिल्ली में बढ़ जाते हैं अगर रिजर्वार जो है वो वजीराबाद का रिजर्वार 200 अंजी का था वो गाद और मिट्री से भरा हुआ है 233 एमजीडी पानी कमाता क्यों 16 एमजीडी कर रह गया वो क्या करते रहे थे साल में क्यों नहीं साप किया